तो देखो, आज की क्लास में हम लोगों को Compound Of Sulphur के बारे में बातचीत करनी है। अब जैसे सल्फ़र का एक बेसिक इंट्रोडक्शन तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके थे कि सल्फ़र में कौन सी वाली एलोट्रोपिक फॉर्म पाई जाती हैं, किस एलोट्रोपिक फॉर्म का कैसा स्ट्रक्चर होता है, रोम्बिक मोनोक्लोनिक के बीच का डिफरेंस, ट्रांजिशन टेम्परेचर। तो अभी मैं सल्फ़र का वो वापस से इंट्रोडक्शन वाला पार्ट नहीं करवा रही हूँ। हम लोग हमारी जो पढ़ाई है वो शुरू कर रहे हैं Compound Of Sulphur नामक टॉपिक से, ठीक है। तो ये हम लोगों का आज का टॉपिक रहेगा Compound Of Sulphur. अब आपको Compound Of Sulphur के नाम पर बहुत सारे कंपाउंड्स होते हैं जो आप पढ़ सकते हो, है ना। सल्फ़र तो क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में पाया जाता है, बट क्या हम अपनी धरती पे पाए जाने वाले हर सल्फ़र के कंपाउंड्स को पढ़ेंगे? नहीं। क्या हम हमारे आजू पाए आजू बाजू पाए जाने वाले क्या सारे के सारे केमिकल्स जिनमें सल्फ़र मौजूद होता है क्या उन्हें पढ़ेंगे? बिल्कुल नहीं। हम लोग सिर्फ कुछ गिने चुने ही कंपाउंड्स पढ़ेंगे आप लोगों के सल्फ़र के, ठीक है, और कुछ भी नहीं पढ़ने वाले। तो सबसे पहली चीज़ जो आज की क्लास में हमें पढ़नी है वो पढ़ना है SO2 के बारे में, ठीक है। हमें किसके बारे में पढ़ना है? SO2, जिसके बारे में मैं बता दूं इस पर्टिकुलर चीज़ को कहा जाता है व्हाट? आप लोगों का सल्फर डाइऑक्साइड। कौन है ये आपका? सल्फर डाइऑक्साइड, जो कि एक गैस होती है, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड क्या होती है? एक गैस होती है, बराबर। चलो बहुत ही अच्छी बात है। तो क्या हम लोगों ने ये आप लोगों का जो सल्फर डाइऑक्साइड गैस है ये कहीं देखी है क्या अपने आजू बाजू? बताओ। तो डेफिनेटली ये जो सल्फर डाइऑक्साइड की गैस है ये मैंने देखी है अपने आजू बाजू। एक मिनट होल्ड करोगे, ठीक है। चुप चुप एकदम, ठीक है, कंटिन्यू करते हैं फिर। तो चीज़ें देखो कुछ इस प्रकार से हैं तुम्हारे पास कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस क्या हमने अपने आजू बाजू देखी है क्या? तो देखो जब आप छोटे थे आप अपने टेक्स्ट बुक में कार्बन डाइऑक्साइड गैस का डिटेक्शन पढ़ते थे, हाइड्रोजन गैस का डिटेक्शन पढ़ते थे, है ना। अच्छा, तो वैसे ही आपके पास जो ये SO2 gas होती है, इस SO2 gas को हम कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं? तो देखो कुछ की पॉइंट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए।
सबसे पहला की पॉइंट है इसकी स्मेल बहुत ही गंदी, ठीक है, पंजेंट स्मेल, बहुत ही ज़्यादा गंदी, मतलब बहुत ही ज़्यादा गंदी। फॉर एग्जांपल अगर मान लेते हैं कहीं सीवेज है, गटर अगर मैं हिंदी में बोलूँ, ठीक है, तो ऐसे में जो गटर होता है, अगर उस गटर के अंदर से स्मेल कैसी आती है, लाइक वहाँ से जो गैस निकलती है वो उसकी स्मेल होती है, SO2 gas की स्मेल होती है, वैसी ही कुछ प्रकार की स्मेल, पंजेंट स्मेल। लेकिन क्या मैडम इसको हमेशा स्मेल की मदद से ही आप आइडेंटिफाई करेंगे? क्योंकि ऐसी तो बहुत सारी गैसेस होती हैं जिनके अंदर पंजेंट स्मेल होती है, जैसे H2S, इसके अंदर सड़े हुए अंडों की बदबू आती है, तो पंजेंट स्मेल के बेसिस पे तो आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते ना कि वो SO2 है कि H2S है। कुछ और। अच्छा, कलर के बारे में, हाँ कलर से तो बहुत अच्छे से आइडेंटिफिकेशन हो जाएगा। क्या खा का आइडेंटिफिकेशन होगा? कलरलेस गैस है ये, तो ऐसा भी नहीं कि वाइट फ्यूम्स दिख रही है बहुत ज़्यादा, जैसे NH4Cl में दिख जाता है, या ब्राउन या येलो या ग्रीन, है ना, ये ऐसा भी नहीं है कि पहचान में आ जाए। तो एक्चुअली फिर आप SO2 gas के प्रेजेंस को पहचानोगे कैसे? तो एक बहुत ही प्यारा सा छोटा सा नन्ना मुन्ना सा टेस्ट होता है। टेस्ट देखो बेसिकली क्या होता है, आप एक टेस्ट ट्यूब ले लीजिए, लैब्स में ये टेस्ट बहुत ज़्यादा हम लोगों के द्वारा किया जाता है जब आप लैब में काम करते हैं तब। उसके अंदर आप क्या करते हैं, पोटेशियम परमैंगनेट का सोल्यूशन भर देते हैं, ठीक है, किसका सोल्यूशन भर देते हैं, पोटेशियम परमैंगनेट। अब पोटेशियम परमैंगनेट का फॉर्मूला होता है K M N O four. अच्छा, अब पोटेशियम परमैंगनेट आप अगर तुम्हें थोड़ा सा भी रेडॉक्स केमिस्ट्री पता है या तुम्हें थोड़ी सी भी रेडॉक्स केमिस्ट्री अगर याद है, जब मैंने रेडॉक्स पढ़ाया था इलेवेंथ क्लास में, तो के एम एन ओ फोर को आपको तीन मीडियम्स दिए जाते हैं। आप के एम एन ओ फोर को तीन मीडियम्स के साथ यूज़ कर सकते हो, मतलब alkaline K M N O four, acidified K M N O four, ठीक है, और एक होता है न्यूट्रल के एम एन ओ फोर। तो SO2 gas की जब हम डिटेक्शन करते हैं तो SO2 gas के डिटेक्शन के लिए हम लोगों को क्या चाहिए होता है, एसिडिफाइड के एम एन ओ फोर चाहिए होता है। जब आप इस एसिडिफाइड के एम एन ओ फोर में क्या करेंगे, सल्फर डाइऑक्साइड गैस डालेंगे, तो SO2 gas डालने से बोलो क्या होगा, SO2 gas डालने से आपकी जो टेस्ट ट्यूब है, ठीक है, उस टेस्ट ट्यूब के अंदर जो के एम एन ओ फोर है उस के एम एन ओ फोर का कलर डीकलराइज हो जाएगा। डीकलराइज मतलब के एम एन ओ फोर जो होता है ना वो पर्पल या फिर पिंक कलर का होता है, ठीक है। के एम एन ओ फोर जो होता है वो या तो पर्पल या फिर पिंक कलर का होता है।
तो जब आप उसके अंदर SO2 gas डालेंगे तो उसका जो कलर होगा, उसके अंदर जो सोल्यूशन होगा, उस सोल्यूशन का आपको कलर कैसा दिखेगा, कुछ भी नहीं, कलरलेस। तो इस तरीके से आपकी जो गैस है, ठीक है, वो गैस क्या हो जाती है, आइडेंटिफाई आप कर सकते हो कि हाँ भाई तुम क्या हो, एक पर्टिकुलर के एम एन ओ फोर को तुम क्योंकि डीकलराइज कर चुके हो तो तुम कौन हो, एक SO2 gas हो। ठीक है, वैसे तो स्मेल से आप पहचान जाते हैं काफ़ी हद तक, जो लोग लैब्स में काम करते हैं ना उन लोगों को काफ़ी आदत हो जाती है रोज़ गैसेस के साथ काम करने की, तो काफ़ी हद तक आप एच टू एस को और SO2 को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। एक्सपीरियंस पर्सन्स जिन्होंने पहली पहली बार लैब में काम करना शुरू किया है, अब तो उसको ऐसा बदबू ही कंसिडर करेंगे कि अरे बदबू आ रही है और सारी बदबू बदबू ही होती है, वो तो उसको ऐसे ही देखेंगे। बट काफ़ी हद तक आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते हो अगर आपका काफ़ी अच्छा खासा एनालिटिकल केमिस्ट्री के साथ, मतलब इस तरीके की प्रैक्टिकल केमिस्ट्री के साथ अगर आपका एक्सपीरियंस है तो। ठीक है, ओके, चलो खैर, तो ये हो गई SO2 gas के बारे में एक आइडेंटिफिकेशन की बातचीत। अब अगर मान के चलते हैं मैं होती एग्जामिनर और मेरे को ये टॉपिक अगर पूछना होता तो मैं इसमें क्या सवाल पूछती बताओ। तो इसमें मेरा सबसे पहला ये सवाल होता कि इस प्रोसेस के दौरान जब आप के एम एन ओ फोर जब आपके पास था, उस के एम एन ओ फोर में जब आपने SO2 gas डाला तो SO2 gas डालने के बाद आपका सोल्यूशन कलरलेस हो गया, तो मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट में क्या चेंज आया, मैं ये पूछती। ठीक है, मैं बेसिकली ये चीज़ पूछ लेती। ठीक है, अगर मैं एग्जामिनर होती तो। तो एक्चुअली में जब हम लोग रिएक्टेंट साइड में थे तब हमारे पास के एम एन ओ फोर था। ठीक है, यानी कि हम लोगों के पास M N O four negative था, और जब हम लोग SO2 gas को डाले और जब हम लोग कलरलेस हो गए तब बेसिकली हम लोग किस में कन्वर्ट हो गए हैं, प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गए। और जब हम लोग प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं जो कि कलरलेस है, तो बेसिकली हम एम एन टू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाते हैं। ठीक है, अब एम एन टू पॉजिटिव का एग्जैक्टली कौन सा कंपाउंड बनता है वो आपके काम का नहीं है, बट ठीक है, आप एम एन टू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाते हो। तो अगर मैं एग्जामिनर होती और मुझे यहाँ से क्वेश्चन अगर पूछना होता तो मैं तुमसे ये पूछ लेती इस टाइप का क्वेश्चन कि बताइए इस पर्टिकुलर प्रोसेस में चेंज इन ऑक्सीडेशन स्टेट, यानी कि मैं ये कहूँ कि वैलेंसी फैक्टर कितना है, क्योंकि चेंज इन ऑक्सीडेशन स्टेट का मतलब वैलेंसी फैक्टर ही होता है। मैं ये पूछ सकती थी कि जो प्रोडक्ट बना उस प्रोडक्ट में मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, मैं ये आपको पूछ सकती थी, है ना। तो इस तरीके से अगर मैं होती तो मैं एग्जामिनर के तौर पे ये क्वेश्चंस पूछती।
ठीक है, चलो नेक्स्ट में आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक is structure. ठीक है, ये चीज़ है स्ट्रक्चर। अब हम लोगों को बातचीत करनी है स्ट्रक्चर के बारे में। देखो स्ट्रक्चर एक ऐसी चीज़ है, एक स्टूडेंट अगर ढंग से पढ़ाई करे तो टेंथ क्लास में ही स्ट्रक्चर्स बनाना सीख जाता है, उनके आपके सिलेबस में होता है। ठीक है, लुईस डॉट स्ट्रक्चर जब आप ये चैप्टर पढ़ते हो carbon and carbon compounds, right, तब उसमें ये होता है। नहीं तो जब आप इलेवेंथ क्लास में लुईस डॉट स्ट्रक्चर पढ़ते हो, कम से कम आप तब तो सीख सकते हो। तो एक्चुअल में अगर हम SO2 की स्ट्रक्चर की बात करें तो सेंट्रल एटम सल्फर होता है, आजू बाजू क्या होते हैं बॉन्डेड एटम्स, उसके सराउंडिंग एटम्स जो होते हैं वो ऑब्वियस है कि ऑक्सीजन होंगे। तो ऑक्सीजन और सल्फर के बीच में इस तरीके से पाई मतलब डबल बॉन्ड होता है, इस तरफ भी डबल बॉन्ड होता है। अब मुझे एक बात बताओ, सल्फर ने कितने बॉन्ड्स बनाए? चार बॉन्ड बनाए, है ना। साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पे आपका जो सेंट्रल एटम सल्फर है इसने कितने बॉन्ड्स बनाए हैं? चार बॉन्ड्स बनाए हैं। अच्छा, और बनाना कितना चाहिए था? छः बनाना चाहिए था, बराबर। सल्फर की जो मैक्सिमम कोवैलेंसी होती है वो मैक्सिमम कोवैलेंसी बोलो कितनी होती है? उसकी मैक्सिमम कोवैलेंसी छः होती है कि यार छः तक तो इसको जाना चाहिए था। तो इसका मतलब अब तुम अपना खुद का छोटा सा ब्रेन इस्तेमाल करो कि यहाँ पे ऐसी कितनी क्वांटिटी में ऐड करूँ कि टोटल मेरा छः हो जाए। ऑब्वियस है मैडम आप दो ऐड करेंगे, दो क्या, दो इलेक्ट्रॉन, और दो इलेक्ट्रॉन का मतलब बेसिकली क्या होता है, एक लोन पेयर। तो ये रहा सल्फर और ये उसके ऊपर लोन पेयर, ठीक है, ऐसे। और ऑक्सीजन के बारे में तो तुम जानते ही हो, ऑक्सीजन की क्या वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, उसको भी अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है, तो इसके ऊपर भी इस तरीके से लोन पेयर्स आ जाएंगे। ये होता है आप लोगों के SO2 का स्ट्रक्चर। अब इसमें से देखो सवाल कैसे पूछे जा सकते हैं, बताइए SO2 के पास कितने लोन पेयर्स हैं। कल को कोई ये पूछ लेगा कि लोन पेयर्स ऑन सल्फर, है ना, ऐसा पूछ लिया तो बताओ एक सल्फर पे आपको कितने लोन पेयर्स दिख रहे हैं? सिर्फ एक दिख रहा है। एक लोन पेयर का मतलब होता है दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, एक लोन पेयर का मतलब क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन। कल को तुमसे ये पूछा जा सकता है कि lone pair on one oxygen atom, एक ऑक्सीजन पे कितने लोन पेयर हैं, वहां पे आपके पास दो लोन पेयर्स हैं। कल को इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए वहां पे टोटल लोन पेयर कितने पूरे के पूरे मॉलिक्यूल में, ठीक है, तो आप वहां पे काउंट करके दे दीजिए पांच लोन पेयर है। कल को कोई ये पूछ सकता है कि सिग्मा बॉन्ड कितने, पाई बॉन्ड कितने हैं, ये बताइए। तो देखो ये होता है सिग्मा बॉन्ड यानी कि सिंगल बॉन्ड। एक सिग्मा बनने के बाद जो दूसरा बनता है उस दूसरे वाले को हम लोग बेसिकली क्या कहते हैं, आप लोगों का पाई कहते हैं। तो ये हो गया पाई बॉन्ड, ये हो गया सिग्मा बॉन्ड, ये हो गया पाई बॉन्ड। तो यानी कि यहाँ पे आपके पास टोटल दो सिग्मा बॉन्ड्स होते हैं और दो पाई बॉन्ड्स होते हैं। इस तरीके का सवाल आपको कल को पूछा जा सकता है, राइट। इस तरीके का सवाल आपको पूछ लिया मान लेते हैं कल को उसने, चलो बहुत अच्छी बात है। एक सवाल और पूछा जा सकता है जो काफ़ी बेसिक कॉमन सेंस का है, जब आप छोटे थे, जब आप पहली पहली बार केमिकल बॉन्डिंग पढ़ रहे थे उसके बेसिस पर। देखो, अगर ऑक्सीजन और सल्फर ने बॉन्ड बनाया है तो इसका मतलब ये तो डेफिनेटली यही है ना कि ऑक्सीजन और सल्फर के ऑर्बिटल्स के बीच में ओवरलैपिंग हुई होगी। इससे तो एग्री करते हो, है ना, उससे तो एग्री करते हो कि अगर मान के चलते हैं सल्फर और ऑक्सीजन के बीच में बॉन्ड बना है तो उनके ऑर्बिटल्स आपस में, आपस में ओवरलैप किए होंगे। तो अगर मैं पूछूँ कि ऑक्सीजन का कौन सा ऑर्बिटल ओवरलैप किया होगा, तो हमेशा आउटर मोस्ट करता है जिसके पास खाली जगह होती है। तो अगर तुम ऑक्सीजन का कॉन्फ़िगरेशन लिखो तब तुम्हें पता चलेगा कि ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है आठ और उसका कॉन्फ़िगरेशन होता है one S two, two S two और उसके बाद टू पी, बोलो कितना, टू पी फोर, ये होता है। करेक्ट कि इनकरेक्ट? बराबर करेक्ट। तो यानी कि अगर किसी को बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करना है तो कौन करेगा? आउटर मोस्ट, यानी कि ये, ये करेगा बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट, ये करेगा बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट, बराबर ये करेगा बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट, है ना, यानी कि पी ऑर्बिटल करेगा, है ना, पी ऑर्बिटल करेगा। अगर मैं सल्फर की बात करूं तो चलो सल्फर का एटॉमिक नंबर होता है सोलह, उसका कॉन्फ़िगरेशन मैं लिख देती हूँ। तो देखो one S two, two S two, उसके बाद two P six, three S two, और आगे कितना हो गया, छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, हम्म बारह हो गए, सोलह करने हैं और थ्री पी फोर, ठीक है, थ्री पी फोर। और इसके पास लेकिन थ्री डी ऑर्बिटल्स भी तो होते हैं, क्योंकि मैंने कल ही बताया था आप लोगों को पढ़ाते वक्त कि जो आप लोगों का पीरियड नंबर तीन होता है, पीरियड नंबर तीन से बेसिकली क्या शुरू हो जाता है, पीरियड नंबर तीन से बेसिकली आप लोगों का क्या शुरू हो जाता है, डी ऑर्बिटल्स की एंट्री शुरू हो जाती है। मतलब डी पहली पहली बार एंट्री ही कहाँ लेते हैं, थ्री के पास जाते हैं, पहली पहली बार उनकी एंट्री कहाँ होती है, थ्री के पास होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आएगा थ्री डी, भले ही उस थ्री डी के पास कोई इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, वो खाली है, बट वहाँ पे कौन आता है आप लोगों का, थ्री डी आता है। अब बात आती है कि यहाँ बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कौन करेगा, तो देखो यहाँ पे बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए ठीक है, यहाँ पे बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए अगर मैं बात करूँ तो सिग्मा बॉन्ड्स में ऑब्वियसली ये थ्री पी भी पार्टिसिपेट कर सकता है, और क्योंकि थ्री डी खाली है तो थ्री डी भी पार्टिसिपेट कर सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी है एक पॉइंट को याद रखना, वो ये याद रखना कि अगर हम लोग पाई बॉन्ड की बात करते हैं, ठीक है, अगर मैं सल्फर और ऑक्सीजन के बीच में जो ये पाई बॉन्ड बना है, सिग्मा बॉन्ड नहीं, पाई बॉन्ड की अगर मैं बात करूँ तो ये पाई बॉन्ड किसकी वजह से बन रहा है? Because of P pi D pi bonding, या फिर कई बार बुक्स में ऐसा भी लिखा जाता है D pi P pi bonding, ठीक है, इसकी वजह से, ये इसकी वजह से, ठीक है, मतलब एक एटम पी ऑर्बिटल का है और दूसरा एटम आपके कौन से ऑर्बिटल का है, आपके डी का। अब क्योंकि मैंने पहले सल्फर लिखा है तो सल्फर के हिसाब से डी आएगा और ऑक्सीजन के हिसाब से पी आएगा, इसीलिए पी पाई डी पाई लिखना सही नहीं होगा। बट बनता किसकी वजह से, D pi P pi bonding की वजह से। अगर मैं ऑक्सीजन को पहले लिख देती, यानी कि अगर ऐसा लिखती ऑक्सीजन और सल्फर के बीच का सिग्मा बॉन्ड, तो इसको लिखने की टोन मेरी कैसी हो जाती, क्योंकि ऑक्सीजन पहले लिखा है इसीलिए पी पाई और उसके बाद बाजू में डी पाई, बराबर। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार, ऑप्शन दे देगा, पूछेगा इन फलाना ऑप्शंस में से किस ऑप्शन के इसमें P pi D pi bonding मौजूद है, तो पता होना चाहिए सल्फर डाइऑक्साइड के इसमें मौजूद है। और बाकी कुछ आपके एक्सपेरिमेंटल डेटाबेस हैं, जैसे एक्सपेरिमेंटल डेटाबेस ये है कि आप लोगों का जो ये सल्फर डाइऑक्साइड है, अब सल्फर डाइऑक्साइड में सबसे पहले उसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या है, देखो हाइब्रिडाइजेशन निकालने में सिग्मा बॉन्ड काम आते हैं और लोन पेयर काम आते हैं सेंट्रल एटम के, ठीक है, पाई बॉन्ड काम नहीं आते। तो यहाँ पे क्योंकि सिग्मा बॉन्ड कितने हैं, दो सिग्मा है और एक लोन पेयर है सिर्फ सेंट्रल एटम पे, बॉन्डेड का नहीं, सिर्फ सेंट्रल का, सेंट्रल यानी कि सल्फर। तो टोटल आपके पास कितना हुआ, टोटल हुआ तीन। अब तीन अगर आता है आपका टोटल, तो तीन वाले टोटल को हम लोग क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन। इसे हम लोग क्या कहते हैं, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन। तीन अगर टोटल आता है तो उसे कहते हैं एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन। देखो एस का एक और पी का दो, तो टोटल हो गया ना तीन। इसे क्या कहते हैं हम लोग, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन। अब देखो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन में एक्सपेक्टेड क्या होता है, जो आइडियल, आइडियल बिहेवियर, ठीक है, एक्सपेक्टेशन क्या होती है, अगर एक्सपेक्टेड बिहेवियर ये होता है कि अगर किसी भी चीज़ के पास एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है तो बॉन्ड एंगल, ठीक है, बॉन्ड एंगल, बॉन्ड एंगल होना चाहिए 120 डिग्री।
ऐसी एक्सपेक्टेशन होती है, ऐसी एक्सपेक्टेशन होती है। बट एक्चुअली में अगर आप बॉन्ड एंगल की बात करें तो ये वाला बॉन्ड एंगल, बॉन्ड एंगल का मतलब होता है ये, ये वाला एंगल बेसिकली यहाँ पे आ जाता है 119.5। ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है, हार्डली 0.5 का डिफरेंस है, ठीक है। हार्डली कितने का डिफरेंस है, 0.5 का। लेकिन एक्सपेक्टेड आपको क्या था कि 120 आना चाहिए, बट जब आप रियलिटी में देखते हैं तो रियलिटी में जो बॉन्ड एंगल आता है वो होता है 119.5 के आसपास का कुछ। आपको क्या ये एग्जैक्टली बॉन्ड एंगल रट्टा मारने की नीड है? नो नीड। अगर पेपर में आता है मैडम तो हम क्या करें, तो आप इस चीज़ को ऐसे याद रखिए कि देखो बेसिक सभी को याद होते हैं। जैसे इतना बेसिक एक स्टूडेंट को याद होना चाहिए कि एसपी हाइब्रिडाइजेशन मतलब बॉन्ड एंगल बराबर 180, sp2 hybridization मतलब बॉन्ड एंगल बराबर 120, sp3 hybridization मतलब आपका 109.28 है ना। ये जितनी भी हाइब्रिडाइजेशन है उनकी एक्सपेक्टेड वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, बट रियलिटी में सबकी एक्सपेक्टेड वैल्यू जो होती है आइडियली जितनी होनी चाहिए उतनी आती नहीं है, अलग-अलग आती है। तो वो अलग-अलग वैल्यूज़ क्या हम रट्टा मारेंगे सबकी? ऑब्वियसली not, आप सबकी रट्टा नहीं मारोगे, बट जो आपके बुक में है, जो आपके सिलेबस में है, आप उसको तो याद रखो कि अच्छा हाँ SO2 मेरे बुक के सिलेबस का ही पोर्शन है, तो हाँ ठीक है SO2 का बॉन्ड एंगल जो 120 आना चाहिए था 120 से 0.5 कम आ रहा है। आप ऐसे याद रखो, आप ऐसे याद मत रखो कि 119.5 आ रहा है, ऐसे याद रखोगे तो डेफिनेटली भूल जाओगे, ठीक है। इसको रट्टा मारना ही कहते हैं। आप उसे ऐसे याद रखो कि वो 120 से बस 0.5 कम होता है, ताकि आपको अगर ये पता हो कि हाँ 120 है तो 0.5 आप माइनस कर दो। अब कई लोगों को लगेगा मैडम इसके लिए 120 भी तो याद रखना पड़ेगा, तो देखो केमिकल बॉन्डिंग का ये बेसिक्स है, मैंने क्या कहा इलेवेंथ क्लास का, तो ये सबको ऑलमोस्ट याद रहता ही है कि sp2 मतलब 120 डिग्री का बॉन्ड एंगल। तो ऐसे में ये कुछ नया नहीं है 120, नया आपके लिए 119.5 है, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसके अलावा अगर मान लेते हैं मेरे पास SO2 है, तो मैडम आप क्या SO2 का कुछ मतलब बना सकते हैं क्या, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स वगैरह कुछ पॉसिबल है क्या SO2 के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स? तो डेफिनेटली SO2 के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बिल्कुल पॉसिबल है, ठीक है। SO2 जो होता है उसके टोटल दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स पॉसिबल होते हैं, ठीक है। SO2 के कितने होते हैं, दो इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। क्या होता है SO2 के दो इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। मैं बनाकर दिखा देती हूँ तुम लोगों को, देखो अब कैसे दिखते हैं ये दो इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स, ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड का जो सिम, मतलब सिंबल है वो कुछ इस तरीके का है और ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर ये इस तरीके से। अब आप एक दफ़ा ये चीज़ सोचिए, एक दफ़ा के लिए ये चीज़ सोचिए कि ऑक्सीजन और सल्फर के बीच में जो ये पाई बॉन्ड है, इसके जो ये पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये आप पीछे विड्रॉ कर दीजिए, मतलब इस ऑक्सीजन पे शिफ्ट कर दीजिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो बेचारे सल्फर और लेफ्ट साइड के ऑक्सीजन के बीच में से सिंगल बॉन्ड बचेगा। एक सल्फर के ऊपर लोन पेयर है, बाजू वाले सल्फर और ऑक्सीजन के साथ कुछ नहीं हुआ, लेकिन जो लेफ्ट साइड में ऑक्सीजन है उस लेफ्ट साइड के ऑक्सीजन में इस तरीके से तीन लोन पेयर आ जाएंगे। और क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन पे शिफ्ट हो गए हैं तो वो दोनों इलेक्ट्रॉन्स की वजह से उस ऑक्सीजन पे कैसा चार्ज आ जाएगा, निगेटिव चार्ज आ जाएगा। और सल्फर और ऑक्सीजन के बीच में पहले पाई बॉन्ड था तो सल्फर खुश था कि हाँ मेरा पास तो इलेक्ट्रॉन है, मेरे पास तो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स हैं, अब तुमने उससे खींच के ऑक्सीजन को दे दिया तो बेचारे ऑक्सीजन पे कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव। ठीक है, अब ज़रूरी है क्या कि लेफ्ट वाले और सल्फर और लेफ्ट वाले ऑक्सीजन के साथ आप यही काम करो? आप बोलोगे नहीं मैडम मुझे लेफ्ट वाले के साथ नहीं करना है, मेरी लेफ्ट वाले के साथ मेरी खुन्नस है, मैं तो राइट वाले के साथ ऐसी हरकत करूंगा या करूंगी व्हाटएवर। तो ऐसे केस में ये भी एक पॉसिबिलिटी है। तो इन दोनों को हम लोग बेसिकली कहते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। ठीक है, क्या कहते हैं इसको हम लोग, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। क्लियर है वाली चीज़? तो आप लोगों को अगर SO2 का कोई ये पूछे कि बताओ भाई इसके पास कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं, तो इसके पास बहुत सारे तो नहीं, इसके पास दो same to same equal resonating structures हैं। ठीक है, अब देखो यूजेस के बारे में अगर मैं बात करूँ तो यूजेस वाला पार्ट मैं तुम्हारे पढ़ने के लिए छोड़ रही हूँ। तुम्हारे पास एन मतलब एन सी ई आर टी है, अपनी स्टेट बोर्ड की किताब है, आप वहाँ से बहुत सारे यूजेस पढ़ सकते हो। मैं कुछ इसके फेमस यूजेस बताती हूँ और फेमस यूजेस बताने के बाद फिर मैं इसकी प्रिपरेशन और केमिकल प्रॉपर्टीज़ की तरफ मूव करती हूँ जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो सबसे पहली चीज़, SO2 का यूज़ एक बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री में होता है। वो बेसिकली होता है आप लोगों के रिफाइनिंग ऑफ शुगर। सुनने में अजीब लगेगा बट यस, जो हम लोगों की शुगर होती है, शुगर की रिफाइनिंग, स्पेलिंग ठीक कर लेना, शुगर की रिफाइनिंग एंड पेट्रोलियम की रिफाइनिंग, इन दोनों जगह पर SO2 को यूज़ किया जाता है। कैसे किया जाता है is not our concern. हम लोगों को शुगर रिफाइन करने को नहीं आएगी पेपर में कि चलो शुगर रिफाइन करके दिखाओ, बट वहाँ पे यूज़ होता है। ठीक है, अच्छा आप लोगों का जो H2SO4 है जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट केमिकल है। देखो जो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री आपने पढ़ा, आपको पता होगा कि बैटरीज में H2SO4 हम यूज़ करते हैं। इवन H2SO4 को हम लोग कई केमिकल रिएक्शंस कराने के लिए यूज़ करते हैं। तो एक्चुअली H2SO4 की प्रिपरेशन के लिए आप लोगों को SO2 चाहिए होता है। मतलब अगर आपके पास SO2 है तो आप उस SO2 से क्या कर सकते हो, H2SO4 prepare कर सकते हो।
ठीक है, with the help via SO2, via SO2, ठीक है, SO2 के वाया। और इस पर्टिकुलर प्रोसेस को हम लोग कहते हैं कॉन्टैक्ट प्रोसेस, ठीक है, इसे कौन सी प्रोसेस कहते हैं? कॉन्टैक्ट प्रोसेस। पढ़ेंगे हम लोग कल की क्लास में, इसी कॉन्टैक्ट प्रोसेस के बारे में ही पढ़ेंगे डिटेल में कि कैसे प्रिपेयर होता है H two S O four with the help of S O two, but process का नाम पता होना चाहिए, इसे कहते हैं कॉन्टैक्ट प्रोसेस, ठीक है। शुगर की रिफाइनिंग में यूज़ करते हो, पेट्रोलियम की रिफाइनिंग में यूज़ करते हो, SO2 को प्रिपेयर करने में यूज़ करते हो। इसके अलावा ये ब्लीचिंग इंडस्ट्री में भी यूज़ होता है, ठीक है। ब्लीचिंग इंडस्ट्री में भी आप इसको यूज़ करते हो, ब्लीचिंग ऑफ वूल, जो ऊन होता है जो आपको भेड़ से मिलता है, है ना। इसके अलावा जो सिल्क होता है, आप इन लोगों की ब्लीचिंग में आप इसको यूज़ करते हो। चौथा, आप इसको यूज़ करते हो as an anti chlor. Anti chlor का मतलब ये होता है कि किसी भी चीज़ से क्लोरीन निकालना, ठीक है। अगर आपके पास कोई भी चीज़ है जिसके पास से आपको क्लोरीन हटाना है तो वहाँ पर आप इसको बेसिकली यूज़ करते हो। इसकी एक बहुत ही फेमस रिएक्शन है एंटी क्लोर के नाम पर कि अगर मान लेते हैं आपके पास कहीं पर क्लोरीन गैस है, ठीक है, तो उस क्लोरीन गैस वाली जगह पर आप एक काम करो, SO2 gas को छोड़ दो। तो जब आप SO2 gas को छोड़ोगे, अच्छा अब लेकिन यहाँ पे कैटलिस्ट के तौर पे यूज़ किया जाता है चारकोल, ठीक है। यहाँ पे कैटलिस्ट के तौर पे किसको यूज़ किया जाता है? चारकोल। ये आपको पता होना चाहिए, कल को पेपर में क्वेश्चन पूछ लें एमसीक्यू में कि SO2 को हम एंटी क्लोरिन प्रोसेस के लिए यूज़ करते हैं, उस वक्त कैटलिस्ट कौन है? तो कैटलिस्ट यहाँ पे कौन होता है? आप लोगों का चारकोल। तो ये SO2 gas क्या करती है, उस पूरे के पूरे क्लोरीन को एब्जॉर्ब कर लेती है और एब्जॉर्ब करके बनाती है SO2Cl2। क्या बनाती है? एब्जॉर्ब करके SO2Cl2, ठीक है। और ये SO2Cl2 इसका नाम जो है इसे हम लोग कहते हैं सल्फ्यूरल क्लोराइड, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है सल्फ्यूरल क्लोराइड। तो इसीलिए आपकी जो SO2 gas है, ये SO2 gas बहुत इंपॉर्टेंट एंटी क्लोरिन एजेंट है। क्या है? एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंटी क्लोरिन एजेंट। अब मान के चलो मुझे इसी एंटी क्लोरिन एजेंट वाले टॉपिक से आपके लिए एक सवाल पूछना है। तो एक सवाल तो बहुत ही डायरेक्ट डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि बताइए एंटी क्लोरिन एजेंट की सही रिएक्शन क्या है, बताइए रिएक्टेंट क्या होगा, बताइए प्रोडक्ट क्या होगा, बताइए कैटलिस्ट क्या होगा, इस टाइप से कुछ भी आपको पूछा जा सकता है डायरेक्ट। मतलब जिस लड़के या लड़की ने बोर्ड्स की तैयारी करने के नाम पर चीज़ों को अच्छे से रट्टा मारा है, वो उसी रटी हुई चीज़ों को बेसिकली एमसीक्यू के फॉर्म में अटेम्प्ट कर सकता है। बट अगर किसी टीचर को ये पूछना है कि बताओ इससे सवाल कैसे बनाए, तो वो सवाल पता है आप लोगों से कैसा बनवाएगा? वो आपसे सवाल इस तरीके से बनवा लेगा कि SO2 gas को हम लोग as a anti chlor use करते हैं, ठीक है, in the presence of charcoal as a catalyst, then a product is formed, ठीक है। अब वो इस तरीके से पूछेगा कि जो प्रोडक्ट बनेगा उस प्रोडक्ट के पास कितने सिग्मा बॉन्ड हैं, कितने पाई बॉन्ड हैं, कितने लोन पेयर है, उसकी क्या हाइब्रिडाइजेशन है, ऐसा पूछ लेगा। बताओ, ऐसा पूछ लेगा, ठीक है। ये वाली चीज़ मतलब डायरेक्ट वो तुमसे नहीं पूछेगा कि बुक का रटा रटाया ज्ञान, वो तुमसे ये पूछ लेगा, एक मिनट हाँ, कुछ ज़्यादा ही जलने की कहीं से बदबू आ रही है,
या देखो उसमें मैं बता रहा हूँ दस में दस में नौ लड़कियों ने सीधा बोले कि ना बाबा ये तो रिश्वत है, ये तो हमारे लिए तो ऐसे होता है, तो ये हो जाता है। तो ऐसे ये सब तो मैं तो ऐसा मानता हूँ कि जो भी हमारे साथ है इन इंडिया अपना वो उसमें रिजर्व करता है और उसमें अच्छा अच्छा भी है, अपना भी वही है, अपना दोनों अपना अपना और अपने दोनों अच्छे है। तो ये सब ठीक है। चलो है अपना क्लीन क्लीन क्लियर है लोगों की। हाँ है कम से कम ये ऐसा तो आपके पास न्यूज़ नहीं आ रही ना कि भाई ये एकदम चौड़ा साड़ी और ये सब लड़ाई झगड़ा और ये सब ये सब तो हाँ। हाँ वो ये सब अच्छी बात है। बाकी कैसा है कि एकदम ये संगीता मैं बता रहा हूँ।
ठीक है। तो इसमें सवाल वो कैसा है आपसे, सल्फ्यूरल क्लोराइड के बारे में पूछ लेगा, ठीक है। तो सल्फ्यूरल क्लोराइड का अगर मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करूँ तो इस प्यारे से S O two C L two का स्ट्रक्चर कुछ ऐसे दिखता है। सल्फर का ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाना है, ऑक्सीजन या तो हमेशा डबल बॉन्ड बनाता है, अगर कभी सिंगल बनाना पड़ जाए तो वो एक और बॉन्ड बना लेता है, लेकिन हाइड्रोजन के साथ। हाइड्रोजन तो यहाँ है नहीं, यानी कि दोनों बॉन्ड जो बनेंगे इस तरीके से डबल वाले बनेंगे, और जो दो क्लोरीन है वो इस तरीके से लगी रहेंगी। अब बताओ सल्फर की टोटल कोवैलेंसी कितनी होती है? छः। क्या यहाँ सल्फर की कोवैलेंसी छः हुई क्या? चेक करो, एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, चार बॉन्ड, पाँच बॉन्ड, छः बॉन्ड। अरे वाह, सल्फर की तो कोवैलेंसी कंप्लीट हो गई, मतलब सल्फर पे कोई लोन पेयर नहीं है, सल्फर पे कोई लोन पेयर नहीं है। तो S O T, S O two C L two यानी कि जो सल्फ्यूरल क्लोराइड है इस पे जीरो लोन पेयर है ऑन सेंट्रल एटम। यूजुअली जो लोन पेयर्स की संख्या पूछी जाती है वो सेंट्रल एटम पर ही पूछी जाती है। अगर कोई ऑक्सीजन वगैरह पे पूछ ले तो ऑक्सीजन वगैरह पे रहेगा, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन अभी और बॉन्ड बना सकता है, क्लोरीन पे बना सकता है, बट एक मिनट,
इसमें सबसे पहले संगीत को कम से कम थोड़ा छुट्टियाँ करनी कम से कम उसका वीडियो का वोल्टेज वाला जो
ये एक मिनट, ठीक है, क्लियर है। अच्छा, अब इसके अलावा अगर कोई मुझसे SO2Cl2 का ये पूछ ले हाइब्रिडाइजेशन, तो मैं कैसे बताऊंगी? पाई बॉन्ड्स को देखो कभी भी हाइब्रिडाइजेशन में काउंट नहीं करते, ये बेसिक्स है। तो इस हिसाब से वो जो डबल बॉन्ड्स हैं उन्हें काउंट नहीं करेंगे, सिर्फ सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स काउंट होंगे और टोटल चार सिग्मा बॉन्ड्स हैं। और चार सिग्मा बॉन्ड का मतलब होता है कौन सी हाइब्रिडाइजेशन, उसका मतलब होता है sp3 hybridisation. इसके बॉन्ड एंगल्स मैं नहीं बता रही हूँ क्योंकि कोई मतलब नहीं है, आपको डेटा याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा, और sp3 hybridisation मतलब ज्योमेट्री को हम लोग क्या कहते हैं, टेट्राहेड्रल। तो अगर मैं एग्जामिनर होती और मुझे इस पर्टिकुलर रिएक्शन से क्वेश्चन पूछना होता तो मैं इस तरीके से पूछती कि, अ, chlorine, not chlorine, SO2 gas is used as an anti chlor, ठीक है, to form a product X, ठीक है। उसके बाद बताइए उसमें क्या उसकी हाइब्रिडाइजेशन है, क्या उसका स्ट्रक्चर है, ये इस तरीके से, ठीक है, ये इस तरीके से क्लियर है वाली चीज़। ये मेरा अप्रोच रहता एक स्टूडेंट से काम वगैरह पूछने का। खैर, तो ये हो गई हम लोगों के कुछ यूजेस आपके किसको लेकर, SO2 को लेकर। आपको और भी यूजेस मिल जाएंगे SO2 के अगर आप NCERT करेंगे, ओपन करेंगे, देखेंगे कि अच्छा SO2 के क्या यूजेस है क्या नहीं है। वो तो देखो फिर यूजेस तो यार फिर इनफाइनाइट है, अब उसमें अपन कहाँ पे मतलब रोके अपनी गाड़ी, है ना, वो चीज़ तो इनफाइनाइट है, वो तो कितने सारे भी हो सकते हैं। तो इसीलिए मैंने कुछ ही लिखा है, बाकी अगर तुम खुद टेक्स्ट बुक रीड करोगे तो तुम्हें और पॉइंट्स भी मिल जाएंगे। तो ये तो मैंने अभी सारी बेसिक बेसिक्स बातचीत बताई पूरी की पूरी आधा घंटा लेकर SO2 के बारे में। अब हम लोग मेन काम में अपने मूव करते हैं। The main काम is preparation, कि आप भाई SO2 gas को इतने अलग-अलग पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हो, बट SO2 gas कोई नेचुरली अकरिंग गैस तो है नहीं कि एटमॉस्फेयर में घूम रही है, पकड़ के उठा के डब्बे में बंद करके बना के बेच के मार्केट में उतार दिया। इवन एटमॉस्फेयर में सोचो ऑक्सीजन गैस भी अवेलेबल है, बट अभी कोविड के सिचुएशन में ऑक्सीजन सिलेंडर्स की कितनी मारामारी थी। मतलब ऐसा तो नहीं होता है ना कि हम ऑक्सीजन को एटमॉस्फेयर से पकड़ के डब्बे में बंद करके तुम्हारे घर में भिजवा रहे हैं। इसका मतलब कोई भी गैस को प्रिपेयर किया जाता है, राइट। तो अभी पहला पॉइंट हम SO2 gas को प्रिपेयर कैसे करें। So there are various various methods by which you can prepare SO2 gas. देखो हमेशा बोला जाता है टायर्स को कभी नहीं जलाना चाहिए, it is a very bad thing if you burn out a tyre. लोग क्या करते हैं, जैसे होलिका दहन होता है तब टायर जला देते हैं, है ना, टायर को यूजुअली, या फिर अगर कोई उनकी गाड़ी का, ट्रक का, कार का अगर कोई स्पेयर टायर होता है जो पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है, can not be use, है ना, तो उसको जला देते हैं। ये कभी नहीं करना चाहिए। क्यों टायर्स को नहीं जलाना चाहिए? वाई रीज़न बताइए, क्या है ये रीज़न, टायर को क्यों नहीं जलाना चाहिए?
टायर जो होता है ना, तुमने पॉलीमर्स पढ़ा है, तुमने एक टॉपिक पढ़ा है वल्कनाइजेशन ऑफ रबर, राइट, तुमने ये टॉपिक पढ़ा है। वल्कनाइजेशन ऑफ रबर का मतलब ये होता है कि बेसिकली जो नेचुरल रबर होती है वो नेचुरल रबर उतनी एफिशिएंट नहीं होती है ना। मैंने नेचुरल रबर बनाई है एक्चुअली, ठीक है। हम लोग जब मेरा पॉलीमर केमिस्ट्री में हुआ है पीजी, तो उसमें मैंने नेचुरल रबर है और ये आपकी वल्कनाइज्ड रबर ये हम लोगों ने बनाई है, ठीक है। लैब्स में हम लोग ये सारी चीज़ें किए हैं, पूरा परफॉर्मेंस। तो उसमें कैसा है, हमको हमारे जो टीचर थे उस वक्त वो हमें इसी के वाया सिखाते थे। जैसे अगर उनको कुछ प्रॉपर्टीज़ वगैरह अगर पढ़ानी है तो चलो आज इस चीज़ को सिंथेसाइज करते हैं, प्रैक्टिकल का प्रैक्टिकल भी हो जाएगा प्लस सीखने का सीखना भी हो जाएगा। तो मेरे लिए तो सबसे इंटरेस्टिंग पूरी क्लास थी मेरे एंटायर अभी तक के एजुकेशन की, मुझे पॉलीमर्स ही बहुत पसंद था। तो उस वक्त जो हमने रबर बनाई थी प्लस जो वल्कनाइज्ड रबर बनाई थी, दोनों की फील अलग आ रही थी भाई। आपकी जो नेचुरल रबर थी वो बिल्कुल भी एफिशिएंट नहीं थी, हो सकता है कुछ पर्पस के लिए एफिशिएंट हो बट टायर के लिए तो बिल्कुल भी एफिशिएंट नहीं थी वो। तो उसको कैसे टफ बनाया जाए, कैसा उसका अच्छा स्ट्रेंथ होना चाहिए उसके अंदर, तो एक्चुअली हम लोग क्या करते हैं, सल्फर इंट्रोड्यूस करते हैं। जैसे पॉलीमर्स की लैंग्वेज में क्रॉस लिंकिंग कहते हैं, वल्कनाइजेशन कहते हैं, है ना, सल्फर्स इंट्रोड्यूस करते हैं। तो एक्चुअली सल्फर जो होता है वो किसी भी टायर के अंदर होता है, किसी भी टायर के अंदर, ठीक है। आप कोई भी कंपनी का टायर खरीदिए आपको सल्फर मिलेगा ही मिलेगा। अब जब आप सल्फर को जलाते हो, ठीक है, जब आप सल्फर को जलाते हो, सल्फर को जलाना या दुनिया की किसी भी चीज़ को जलाना is like that कि ऑक्सीजन प्रोवाइड करना। ये तो बचपन में पढ़ा ही होगा ना कि किसी भी चीज़ की कंबशन के लिए ऑक्सीजन नेसेसरी होती है। तो जलाना या कंबशन करना मतलब ऑक्सीजन देना। तो जब ये सल्फर और ये ऑक्सीजन कंबाइन होंगी तो कंबाइन होकर क्या बन जाएगी, SO2 gas. और यही SO2 gas atmosphere में जाएगी, up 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 up, और ऊपर जाके आपके वाटर वेपर से कंबाइन होंगी। और जब ये SO2 gas ऊपर जाके वाटर वेपर से कंबाइन होती है, देखो मैं बताती हूँ, जब यही SO2 gas ऊपर हवा में जाके हमारे एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर से कंबाइन होती है तो ये बनाती है H2SO3। और H2SO3 के बारे में मेरे हिसाब से अभी अगर तुमने ऑक्सी एसिड्स वाला वीडियो देखा है तो तुम्हें पता होगा कि इसको हम लोग सल्फ्यूरस एसिड कहते हैं। कहीं अगर स्पेलिंग एरर हो तो उसको ठीक कर लेना। इसे हम लोग एक सल्फ्यूरस एसिड कहते हैं। और जब बारिश होती है तो यही सल्फ्यूरस एसिड वापस से धरती पर आकर टपक जाता है और इसी को बेसिकली हम लोग एसिड रेन कहते हैं। बैक टू अर्थ, ये sulphurous acid in the form of rain, ये क्या आ जाता है, बैक टू अर्थ आ जाता है। और इसी पर्टिकुलर चीज को हम लोग क्या कहते हैं, एसिड रेन कहते हैं। बचपन में आपने एसिड रेन के बारे में साइंस वगैरह की बुक में पढ़ा होगा, सुना होगा। तो एक्चुअली एसिड रेन का वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट जो कंपोनेंट है वो ये आपका SO2 gas है। तो इसीलिए SO2 gas को हम लोग अगर बनाते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, तो इस तरीके से प्रोड्यूस करना चाहिए कि कभी भी वो गैस एटमॉस्फेयर में लीक आउट ना हो। हाँ, छोटी मोटी हो गई, जैसे थोड़ा बहुत कभी कुछ जल गया, थोड़ा बहुत, तो बात समझ में आती है। अगर आप बहुत बल्क क्वांटिटी में डेली प्रैक्टिस के तौर पर एटमॉस्फेयर में अगर आप SO2 gas छोड़ रहे हैं तो याद रखिएगा वही SO2 gas वापस से आपके ही उसी अर्थ में, एटमॉस्फेयर में वापस से in the form of acid rain आएगी। और एसिड रेन क्या-क्या कर सकती है इस बारे में मैं तुम्हें क्या बताऊं, तुम खुद ही इतने बड़े ज्ञानी हो भाई, है ना, उसे मैं क्या तुमको बताऊंगी, ठीक है। तो इसीलिए किसी भी सल्फर के प्रोडक्ट को, मतलब कोई भी ऐसा सामान जिसके अंदर सल्फर होता है, वो भी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होता है, ठीक है, उस पर्टिकुलर सामान को हमें कभी भी जलाना नहीं चाहिए। और सबसे ज़्यादा सल्फर आप लोगों के पास कहाँ पाया जाता है? आपके टायर्स में पाया जाता है, ठीक है, कोई भी रबर वाले प्रोडक्ट में पाया जाता है, किसी भी प्रकार के आपके रबर वाले प्रोडक्ट्स में पाया जाता है। तो ऐसी चीज़ों को कभी नहीं जलाना चाहिए। सो, क्यों नहीं जलाना चाहिए, ये इसका रीज़न है, ठीक है, बराबर, ये इसका रीज़न है। खैर, तो अभी आपको अगर मैं ये पूछूं कि सल्फर को कैसे प्रिपेयर करते हैं, तो आप मुझे यहाँ पे क्या जवाब दोगे? पॉइंट नंबर वन, आप मुझे ये बोलोगे मैडम देखिए, आप किसी भी सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड का कंबशन कर दीजिए, ठीक है, सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड का आप क्या कर दीजिए, कंबशन कर दीजिए। कंबशन का मतलब क्या होता है, उसको जला दीजिए। तो जब आप उस सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड का कंबशन करेंगे तो ऑब्वियस है कि आपके हाथ में जो प्रोडक्ट आएगा उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को आप SO2 कहोगे। तो ये हो गया प्रिपेयर करने का पहला तरीका, ठीक है, ये हो गया प्रिपेयर करने का पहला तरीका। इस पहले तरीके के वाया आप क्या कर सकते हो, SO2 gas को प्रिपेयर कर सकते हो। अब हम लोग मूव करते हैं दूसरे तरीके की तरफ। क्या कोई और भी मतलब तरीके हैं जिनके वाया SO2 gas को प्रिपेयर किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। जब आप छोटे बच्चे थे, छोटे बच्चे इन द सेंस टेंथ में होंगे, तो आपने मेटलर्जी पढ़ी होगी, बेसिक्स मेटलर्जी पढ़ी होगी, मिनरल्स, ओर्स, है ना, ये वाला टॉपिक। हमारे अर्थ के अंदर बहुत सारे ओर्स हैं, किसी के अंदर कुछ, किसी के अंदर कुछ, किसी के अंदर कुछ। तो मान के चलते हैं तुम्हारे अर्थ के अंदर ओर्स हैं सल्फाइड के, ठीक है, सल्फाइड्स के ओर, सल्फाइड्स ओर, सल्फाइड्स ओर है। सल्फाइड्स ओर का मतलब होता है एस टू नेगेटिव, सल्फाइड का मतलब यही होता है। तो अगर आपके पास ये जो सल्फाइड्स के ओर हैं, आप इन पर्टिकुलर सल्फाइड्स के ओर की क्या कर दीजिए, हीटिंग कर दीजिए, या फिर मैं क्या कहूँ इनकी बर्निंग कर दीजिए, इनको जला दीजिए। तो जब आप सल्फाइड्स के ओर को जलाओगे तो जो आपको प्रोडक्ट मिलेगा वो वहाँ से भी आपको क्या मिलेगा, SO2 गैस मिलेगा। तो SO2 गैस को प्रोड्यूस करने का क्या तरीका होता है, जिसके अंदर सल्फर है उसे जला दो, तो एक डायरेक्ट सल्फर को जला दो या जिसके अंदर सल्फर है उसको जला दो, है ना। कई ऐसी नॉन लिविंग थिंग चीज़ें होती हैं जो हम मैन्युफैक्चर करते हैं। और दूसरा होता है कि अगर किसी अर्थ के मटेरियल के अंदर, अर्थ के ओर के अंदर अगर सल्फाइड है तो आप उसको जला दो। जब आप उसको जलाओगे तो आपको वहाँ से मिल जाएगी SO2 गैस। तो देखो जैसे हमारे पास और सुनो कौन कौन से हैं, हमारे पास है zinc sulphide Z N S, ठीक है, जेड एन एस बराबर एक होता है हम लोगों के पास एफ ई एस टू, ये होता है। अच्छा, इसके अलावा एक और और होता है हम लोगों के पास P B S, P B S, ये होते हैं हमारे सल्फाइड के ओर्स। इनके नाम मैं तुम्हें थोड़ा सा बता देती हूँ, आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा बहुत। जैसे पी बी एस को कहा जाता है गैलीना, ये बहुत ही फेमस नाम है, ये तो याद होना ही चाहिए एक स्टूडेंट को कि पी बी एस का मतलब होता है गैलीना, ठीक है। जेड एन एस, अच्छा जेड एन एस का नाम खैर उतना अच्छा तो नहीं है, बट याद रहे तो बेटर, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। सेफ्रलाइट, ठीक है, क्योंकि कैसा है, जो लोग मेटलर्जी जिनके सिलेबस में है, जिन्हें मेटलर्जी पढ़नी पड़ती है, उनको ये सारे नाम मुंह ज़बानी याद होने पड़ते हैं, और ट्वेल्थ के सिलेबस में तो याद करना ही पड़ता है। ऐसे देखो बहुत सारे ओर्स हैं, ठीक है। F E S two is known as pyrite ore, इसे हम लोग कहते हैं पायराइट ओर। तो ये कुछ ओर्स के एग्जाम्पल मैंने लिए, कुछ ओर्स के एग्जाम्पल्स मैंने लिए। ऐसे और भी ओर्स हो सकते हैं जिनमें सल्फाइड हो, जैसे एम ओ एस टू, ये भी एक ओर है, देखो इसके अंदर आपको सल्फाइड देखने को मिल रहा है। एम ओ का मतलब होता है मॉल्बेडनम, ठीक है, तो इसको कहा जाता है मॉल्बेडनाइट, ठीक है। इस ओर के अंदर भी देखो आपको क्या देखने को मिल रहा है, सल्फर देखने को मिल रहा है। अगर आप किसी भी सल्फर कंटेनिंग ओर को अगर जलाते हो, देखो जलाने का मतलब एक ही होता है, कहीं कंबशन का मतलब एक ही होता है कि आपको सभी को क्या देना पड़ेगा, ऑक्सीजन। आप ऑक्सीजन के प्रेजेंस में इनको क्या करिए, जलाइए, ठीक है, क्योंकि कंबशन के लिए जो चीज़ रिक्वायर्ड होती है वो रिक्वायर्ड चीज़ क्या होती है, आप लोगों का ऑक्सीजन रिक्वायर्ड होता है। बिना ऑक्सीजन के तो भैया कुछ नहीं होगा। तो जब आप इन्हें जलाते हैं, जब आप इन्हें ऑक्सीजन देते हैं तो ये जल जाते हैं, और जल जाने के बाद क्या बनाते हैं, जल जाने के बाद बहुत ही सिंपल सी चीज़ बनाते हैं, मेटल ऑक्साइड, ठीक है। क्या बनाते हैं ये लोग, ध्यान से सुन लो, ये लोग बनाते हैं metal oxide plus SO2 gas. मतलब मेटल के पीछे ऑक्सीजन लगा दो तो बन गया मेटल ऑक्साइड, और बना लेते हैं SO2 गैस. यानी कि Zn एक मेटल है तो क्या बन जाएगा, ZnO plus SO2। नीचे यहाँ पे मेटल कौन है, Fe, तो क्या बन जाएगा यहाँ पे Fe आपका ओ नहीं, यहाँ पे बनता है F E two O three, F E O नहीं बनता, यहाँ बनता है F E two O three, इसीलिए इस रिएक्शन को इंपॉर्टेंट मार्क करिएगा, ठीक है। यहाँ बनता है F E two O three plus आप लोगों का S O two gas and so on, ठीक है। और इस पर्टिकुलर प्रोसेस को टेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा, इसे कहा जाता है रोस्टिंग। टेंथ क्लास में आपने बेसिक मेटलर्जी में दो नाम सुने होंगे, रोस्टिंग एंड कैल्सिनेशन। अगर आप सल्फाइड ओर्स को कर रहे हो that is आप लोगों का रोस्टिंग, और अगर कार्बोनेट ओर्स को अगर आप कर रहे हो then it will known as आपका कैल्सिनेशन। वो क्या कहलाता है? Calcination. So these are some of the methods, वैसे तो मैंने एक दो ही बताए, but these are some of the methods by which you can prepare SO2 gas. Other than this, इसके अलावा और क्या पॉइंट है, और किसी तरीके से SO2 gas को बनाया जा सकता है क्या? हाँ, एक तरीका और है। अगर मान लेते हैं अगर आपको लैब में SO2 gas बनानी है, आपको कुछ जलाना फलाना नहीं है, तब आप क्या करोगे? आप लेकर आओगे सोडियम सल्फाइट, ठीक है, N A two S O three. देखो अगर आप लोगों के पास एस ओ, एक मिनट, अगर आप लोगों के पास एस ओ फोर होता है उसको सल्फेट कहते हैं, अगर आप लोगों के पास एस ओ थ्री होता है उसको सल्फाइट कहते हैं, अगर आप लोगों के पास एस होता है एस टू नेगेटिव उसे सल्फाइड कहते हैं, राइट। तो N A two S O three यानी कि सोडियम सल्फाइट हुआ, P H I T E. अगर ये सोडियम सल्फाइट को मैं H two S O four के साथ रिएक्ट करवाती हूँ तो ये सल्फ, देखो H two S O four किसके जैसे एक्ट करेगा? H two S O four एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के जैसे एक्ट करेगा, वो इस सल्फाइट को कन्वर्ट कर देता है सल्फेट में, यानी कि वो कन्वर्ट कर देगा उसको N A two S O four में। अब क्योंकि वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, वो दूसरों का ऑक्सीडेशन करेगा बट खुद का रिडक्शन, और खुद का रिडक्शन करके वो क्या बना लेगा? SO2। तो ये भी एक तरीका है by which you can prepare what आप लोगों का SO2 gas. So these are the one of the few methods by which you can prepare SO2 gas. पहला तो किसी भी ऐसी चीज़ को जला दो जो जिसके अंदर सल्फर है, तो वो जलेगी तो SO2 gas बन जाएगी। दूसरा, हमारे अर्थ के अंदर बहुत सारे ऐसे ओर्स होते हैं जिनके अंदर सल्फर होता है, आप उन ओर्स की रोस्टिंग कर दो तो उस दौरान उनकी रोस्टिंग के दौरान क्या निकलेगी? SO2 gas निकलेगी। तीसरा तरीका होता है अगर आपको लैब में बनाना है तो आप N A two C O three को उठा, N A two S O three को उठा के ले आइए, उसे H two S O four के साथ रिएक्ट करवा दीजिए, उनकी रिएक्शन की वजह से जो प्रोडक्ट बनेगा that particular product will be N A two S O four plus S O two plus H two. ठीक है, ये रहेगा तुम लोगों का पूरा का पूरा मॉडल काम करने का, बराबर। तो इसके थ्रू हम लोगों ने SO2 gas को बोलो क्या कर लिया है, प्रिपेयर कर लिया है। हमारी SO2 gas क्या हो चुकी है, प्रिपेयर हो चुकी है। अब आगे की कहानी हम लोग कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने वाली ये है कि ये जो गैस आप लोगों की प्रिपेयर हुई, इस गैस की रिएक्टिविटी के बारे में, मतलब इस गैस को प्रिपेयर करके तुम करोगे क्या, ये किसके साथ रिएक्ट कर सकती है, कैसे कर सकती है, ये भी तो इम्पॉर्टेंट चीज़ है ना। तो जैसा कि हमारा पहला डिस्कशन हुआ कि SO2 gas को अगर पानी मिल जाए तो ये H2O के साथ रिएक्ट करके बना लेती है H2SO3, यानी कि H2SO3 यानी कि सल्फ्यूरस एसिड, ठीक है। तो ये इसकी पहली कैरेक्टरिस्टिक। दूसरी ये कि अगर इस SO2 gas को कोई NaOH जैसा बेस मिल जाए, ठीक है, NaOH जैसा बेस मिल जाए, तो ये रिएक्ट करके क्या बना लेती है, Na2SO3, यानी कि देखो वही sodium sulphite plus H2O, इस तरीके से, ठीक है, प्लस H2O। अब देखो ध्यान से सुनना, पूरी दुनिया जानती है कि NaOH क्या होता है, एक बेस होता है, सब लोग जानते हैं। Na2SO3 is a salt, ये सब जानते हैं, और H2O तो खैर पानी है। थोड़ा थोड़ा टेंथ क्लास का ज्ञान याद आ रहा है क्या? Dash plus dash reacts to form salt and water is known as neutralisation reaction, यानी कि एसिड और बेस जब आपस में रिएक्ट करते हैं तब हमें ये पता चलता है कि बनता है सॉल्ट एंड वाटर। तो यहाँ पे भी सॉल्ट एंड वाटर बन रहा है, इसका मतलब रिएक्टेंट में ज़रूर एक एसिडिक नेचर का होगा और ज़रूर एक बेसिक नेचर का होगा। अब बेसिक नेचर वाला NaOH है, सो this confirms that कि SO2 gas is what, acidic in nature. इससे ये पता चलता है कि SO2 gas क्या है, एसिडिक है नेचर में। और अगर SO2 gas एक एसिडिक नेचर में है तो ये क्या कर देगी, ये टर्न कर देगी, किस चीज़ को टर्न कर देगी आप लोगों का ब्लू लिटमस टू रेड, ठीक है, ब्लू लिटमस टू रेड। इसका नेचर कैसा होता है, एसिडिक होता है, बराबर, ठीक है। वैसे तो इस चीज़ को ऐसे भी बताया जा सकता था कि किसी के ऑक्साइड को पानी में डालने के बाद अगर एसिड बने तो वैसे भी एसिडिक है, बट मैंने इस तरीके से बताया, ठीक है। अच्छा, अब अगर मान के चलते हैं आप आपके SO2 gas को छोड़ दें एटमॉस्फेयर में, तो एटमॉस्फेयर में तो ऑक्सीजन भी होती है, है ना। अब एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन को भूल जाओ, अगर तुम जानबूझ के उसको ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाते हो in the presence of a catalyst, please keep it in mind, ये कैटलिस्ट बहुत ज़रूरी है, कल की क्लास में भी कैटलिस्ट वापस रिपीट होगा, जिसका नाम है वी टू ओ फाइव, ये कैटलिस्ट है। तो ये दोनों रिएक्ट करके बना लेती हैं कौन, आपकी अपनी प्यारी SO3 gas, ठीक है। ये क्या बना लेती हैं, SO2 plus, देखो तीन रिएक्ट, रिएक्शन है, SO2 की रिएक्शन पानी के साथ, SO2 की रिएक्शन NaOH के साथ, SO2 की रिएक्शन O2 के साथ।
तीन रिएक्शन है सिलेबस में, ज़्यादा नहीं है वैसे भी आपके सिलेबस में, ठीक है, तीन ही है। तो तीन में से मैंने ये तीन बता दी, देखो कितनी आसान है। टेक्स्ट बुक में रीड करने जाओगे तो ऐसा लगता है कि अरे यार कितनी सारी रिएक्शन है, कितना सारा पढ़ना है, बट है बहुत ही आसान। चलो चौथे पार्ट में आते हैं, क्या और भी कोई रिएक्शन है क्या? तो देखो रिएक्शन को छोड़ो फिलहाल कि और क्या रिएक्शन है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके बेसिस पर मैं ये कहूँगी कि हाँ ये चौथी रिएक्शन पैदा होगी, वो ये कि आप लोगों का जो ये SO2 होता है, ये SO2 basically एक रिड्यूसिंग एजेंट है। क्या है ये SO2? ये एक रिड्यूसिंग एजेंट के जैसे बिहेव करता है। अब देखो रिड्यूसिंग एजेंट के जैसे बिहेव करने का मतलब ये होता है कि वो खुद का ऑक्सीडेशन कर रहा होगा और दूसरों का वो क्या कर रहा होगा, रिडक्शन कर रहा होगा। तभी तो अपन ने इसको क्या कहा है, रिड्यूसिंग एजेंट कहा है। तो एक्चुअली में हम लोगों को अब ये पढ़ना है कि आपका SO2 किन किन लोगों का रिडक्शन कर रहा है और कैसे कैसे प्रोडक्ट्स में उनको वो क्या कर रहा है, कन्वर्ट कर रहा है, ये हम लोगों को पढ़ना है। तो रिड्यूसिंग एजेंट के नाम पे अगर मैं तुम्हें पढ़ाना शुरू करूँ, ठीक है, रिड्यूसिंग एजेंट के नाम पर अगर मैं तुम्हें पढ़ाना शुरू करूँ तो जो पहली रिएक्शन है वो यही है जो मैंने ऊपर बताई थी कि SO2 को आप Cl2 के साथ छोड़ दो, दोनों रिएक्शन करके क्या बना लेंगे, SO2Cl2। तो यहाँ पे जो ये SO2 है ये बेसिकली कौन है, रिड्यूसिंग एजेंट। क्यों? क्योंकि इधर रिएक्टेंट साइड में अभी सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, प्लस फोर, लेकिन जब आप उसको SO2Cl2 में कन्वर्ट कर देते हैं तो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो जाती है, प्लस सिक्स। मतलब उसने खुद का ऑक्सीडेशन किया, तो अगर उसने खुद का ऑक्सीडेशन किया है तो दूसरे का उसने क्या किया होगा, रिडक्शन। आप चेक भी कर सकते हो, जब Cl2 reactant side में था तब उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट थी जीरो, लेकिन जब वो SO2Cl2 product side में चला गया, कंपाउंड बना लिया उसने, Cl2, Br2, I2, इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होती है अगर वो अपने नेचुरल फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहे हैं तो। और SO2Cl2 कोई नेचुरल फॉर्म नहीं है, वो कंपाउंड वाला फॉर्म है। तो वहाँ पे जो आप लोगों का क्लोरीन होता है, उस एक क्लोरीन की, एक क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट होती है माइनस वन। तो देखो जीरो से माइनस वन गए, यानी कि उसने क्लोरीन का क्या कर दिया, रिडक्शन। इसीलिए इसको क्या कहते हैं हम लोग, रिड्यूसिंग एजेंट। तो SO2 plus Cl2 वाली रिएक्शन सिर्फ हमको ये नहीं सिखाती कि वहाँ पे एंटी क्लोरीन उसका नेचर है, वो हमको ये भी सिखाती है कि उसका नेचर एक रिड्यूसिंग एजेंट के जैसा है। वैसे ही रिएक्शंस ये रिड्यूसिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की दुनिया में एक बहुत ही फेमस नाम होता है एफ ई थ्री पॉजिटिव, कि इसका मतलब आयरन वालों का रिडक्शन करो, ऑक्सीडेशन करो, व्हाटएवर। तो अगर एफ ई थ्री पॉजिटिव का कोई कंपाउंड है, मतलब कोई कंपाउंड है जिसमें आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री है, और अगर आप उसको SO2 के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो वहाँ पे वो एफ ई थ्री प्लस का रिडक्शन कर देगा और एफ ई थ्री प्लस को रिड्यूस करके कन्वर्ट कर देगा एफ ई टू प्लस में। देखो चेक करो, एफ ई थ्री प्लस से एफ ई टू प्लस में हो गया, तो उसने क्या किया, एफ ई का तो रिडक्शन कर दिया, लेकिन जब उसने एफ ई का रिडक्शन किया तो उसने खुद का क्या किया होगा, ऑक्सीडेशन। तो बस एक छोटी सी बात याद रखना, SO2 हमेशा खुद को ऑक्सीडाइज करेगी, ठीक है, SO2 हमेशा खुद को ऑक्सीडाइज करेगी और ऑक्सीडाइज करके किस फॉर्म में लेकर जाएगी खुद को, SO4 to negative के फॉर्म में। खुद को हमेशा किस फॉर्म में लेकर जाएगी, SO4 to negative के फॉर्म में, ठीक है, SO4 to negative के फॉर्म में। तीसरा, तीसरी रिएक्शन एक और, जैसे M N O four negative, जो कि मेरी आज की क्लास की स्टार्टिंग ही थी कि आप SO2 gas को कैसे डिटेक्ट करेंगे, के एम एन ओ फोर में डाल के डिटेक्ट करेंगे। तो के एम एन ओ फोर का मतलब ही होता है M N O four negative. अब M N O four negative में अगर आप SO2 gas डालेंगे तो वो SO2 gas खुद को तो SO4 to negative में कन्वर्ट कर लेगी, लेकिन जो M N O four negative है उसको खुद बताओ किसमें कन्वर्ट कर लेती है, एम एन टू पॉजिटिव में। और ये होता है बेसिकली पिंक या पर्पल कलर का, और जो एम एन टू पॉजिटिव आपका अभी बना है ये बेसिकली कलरलेस होता है। सोचो, तो इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, डिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, डिड्यूस कर सकते हैं ये वाली चीज़ को, ठीक है, क्लियर है वाली चीज़, ठीक है, डन, वेरी गुड। तो इस तरीके की कहानी होती है हम लोगों की। और, अ, जैसा कि मैंने बताया तुम लोगों को कि SO2 gas को as a bleaching agent use किया जाता है, तो आप इसे ब्लीचिंग एजेंट के तौर पे यूज़ कर सकते हो। मैडम लेकिन हम तो जब टेंथ में थे तब हमने पढ़ा था कि सी एल टू को हम as a bleaching agent use करते हैं। बिल्कुल आप सी ओ टू को, मतलब सी एल टू क्लोरीन को as a bleaching agent use करते हो, बट दिक्कत ये है कि जब आप SO2 को as a bleaching agent use करते हो तो SO2 का जो ब्लीचिंग एक्शन होता है वो टेम्पररी होता है, मतलब दो तीन दिन के लिए ब्लीच होता है और उसके बाद वो वापस से अपने ओरिजिनल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, वापस से अपने ओरिजिनल फॉर्म में वो कन्वर्ट हो जाता है। बट अगर तुम बात करोगे किसकी, आपके सी एल टू की, जो आप टेंथ क्लास में पढ़ते हो कि क्लोरीन एक ब्लीचिंग एजेंट है, उसका जो ब्लीचिंग नेचर होता है वो परमानेंट होता है। एक्चुअली वो कैसा होता है, उसका जो ब्लीचिंग एजेंट होता है वो कैसा होता है, नेचर वो परमानेंट होता है। तो देयरफॉर अगर आपको टेम्पररी ब्लीचिंग करनी है तो SO2 is much preferable as compare to what आप लोगों का C L two. ठीक है, तो ये हमारी कहानी थी आपके SO2 के बारे में। जितना मैं जानती थी उसमें से बहुत सारी चीज़ें मैंने तुमको बता दी, और तो कुछ नहीं है। हाँ, ये जो रिएक्शंस दिए हुई हैं मैंने, ये जो मैंने आपको रिएक्शंस दिए हैं स्टेप नंबर 2 में, स्टेप नंबर 3 में, ये रेडॉक्स रिएक्शंस है। ठीक है, ये कैसी रिएक्शंस हैं? ये रेडॉक्स रिएक्शंस हैं। याद आ रहा है तुम्हें ये कैसी रिएक्शंस है? रेडॉक्स रिएक्शंस। तो रेडॉक्स रिएक्शंस को बैलेंस करने के लिए हमने 11th class में एक स्पेशल तरीका पढ़ा है। याद करो, एक होता है ऑक्सीडेशन नंबर मेथड और दूसरा मुझे याद नहीं आ रहा है। हमने दो मेथड सीखे थे, याद करो, रेडॉक्स रिएक्शंस को बैलेंस करने के लिए। तो आप चाहो तो इन रिएक्शंस को बैलेंस कर सकते हो। ठीक है, जब आप एनसीईआरटी ओपन करके देखोगे या कोई भी अगर दुनिया की टेक्स्ट बुक ओपन करके देखोगे तो आप ये पाओगे कि आपको रिएक्शन बैलेंस्ड फॉर्म में दी हुई है, आपको बैलेंस्ड फॉर्म में दी है। यानी कि अभी मैंने कैसे लिख दिया कि F E three plus react करता है, बुक में आपको एकदम प्रॉपर लिखा हुआ मिलेगा two times of F E three plus plus S O two plus two times of H two O, ठीक है, और उसके बाद two times of F E two plus plus S O four two negative plus four times of H positive, ऐसा प्रॉपर लिखा हुआ मिलेगा। इससे घबराना नहीं है कि अरे यार इतनी बड़ी रिएक्शन मैं कैसे याद करूँ स्कूल के पेपर में बोर्ड एग्जाम्स के लिए। हम, मैं बता रही हूँ मैक्सिमम बच्चे छोड़ देते हैं इतनी खतरनाक रिएक्शन देखकर। आप उसमें रिएक्शन को मत याद करो, आप सिर्फ इतना याद रखो कि एफ ई थ्री प्लस था और वो कन्वर्ट हो गया एफ ई टू प्लस में, SO2 था और वो कन्वर्ट हो गया S O four two negative में। अगर आप सिर्फ इतना भी लिख कर आते हैं ना तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। हाँ, unless and until question paper में आपको ये ना लिख कर आ रहा हो अलग से कि आप write well balanced equation, identify well balanced equation. तो कई लोगों को लगता है कि इसको रटेंगे तो ही हम लिख पाएँगे या तो ही हम आइडेंटिफाई कर पाएँगे। अगर आप रेडॉक्स चैप्टर आपने इलेवेंथ क्लास का पढ़ा है तो आपको बैलेंसिंग करनी आती है, और अगर आपको बैलेंसिंग करनी आती है तो आप इसकी बैलेंसिंग खुद कर सकते हैं। बल्कि मैं तो तुम्हें आज के लिए ये टास्क भी देती हूँ कि आज बैठो घर में, थोड़ा कॉपी के पन्ने को पलटो और चेक करो कि तुमने जो बैलेंसिंग सीखी थी उस बैलेंसिंग के अकॉर्डिंग इस रिएक्शन को बैलेंस करके दिखाओ और देखो कि तुम्हारा ये वाला आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और अगर आ गया तो इससे दो फायदे हुए, तुम्हें रटना भी नहीं पड़ा और पेपर में कल को अगर लिख के आ गया तो तुम फटाफट बैलेंस भी कर लोगे, क्योंकि रटी हुई चीज़ याद नहीं रहेगी। जैसे आप लोगों के पास M N O four negative है, ये रिएक्ट करता है SO2 के साथ, ठीक है, तो इसके भी रिएक्टेंट साइड में वाटर होगा, ठीक है, इसके भी प्रोडक्ट साइड में S O four two negative होगा, इसके प्रोडक्ट साइड में एक एम एन टू पॉजिटिव होगा और आप लोगों के पास एक एच पॉजिटिव होगा। देखो जैसा ऊपर है वैसे का वैसे ही।
ठीक है, लेकिन M N O four negative के सामने आपको टू लगा हुआ दिखेगा, इसके आपके आगे फाइव लगा हुआ दिखेगा, इसके आगे आपको टू लगा हुआ दिखेगा, है ना, इसके आगे आपको फाइव लगा हुआ दिखेगा, इसके आगे फोर लगा हुआ दिखेगा। तो ये नंबर्स मत रटो, ये नंबर्स मत रटो, ठीक है, इनको मत रटो, क्योंकि अगर तुम इनको रटने जाओगे ना तो तुमसे बैलेंसिंग नहीं बनेगी। तुम सोचोगे टेंथ क्लास वाली बैलेंसिंग के अकॉर्डिंग इसे कर लें, तो ये टेंथ क्लास की बैलेंसिंग नहीं है, ये रेडॉक्स की बैलेंसिंग है। और रेडॉक्स की बैलेंसिंग आपको अलग से रेडॉक्स के चैप्टर में सिखाई है। आप बस इतना याद रखो, M N O four negative M N two plus में जाता है, बात खत्म, ठीक है, डन, क्लियर है। बस इतना याद रखो, अगर आप इतना याद रखोगे तो काफ़ी है, बाकी बैलेंसिंग तो आप कर सकते हो आराम से। किसके बेसिस पर? आपके रेडॉक्स वाले चैप्टर के बेसिस पर। तो हम लोग Compound Of Sulphur पढ़ रहे थे। पहला कंपाउंड हमारी क्लास का था आज की, वो था SO2, जो हमारा पढ़कर हो चुका है खत्म, ठीक है। दूसरे Compound Of Sulphur होते हैं ऑक्सो एसिड्स ऑफ सल्फर, जो I think तुम याद करो, मैंने तुम्हें दो तीन दिन पहले वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर किया था, उसमें बहुत सारे ऑक्सो एसिड्स थे, उनकी कोई प्रिपरेशन नहीं पूछेगा, उनकी कोई यूजेस नहीं पूछेगा, उनकी कोई रिएक्टिविटी नहीं पूछेगा, उनके सिर्फ क्वेश्चंस उनके स्ट्रक्चर से पूछे जाते हैं। वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, उनके क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चर से पूछे जाते हैं, राइट। तीसरा हम लोगों का जो Compound Of Sulphur का टॉपिक रहेगा वो रहेगा सल्फ्यूरिक एसिड। अब तुम्हें ऐसा लगेगा अरे मैडम सल्फ्यूरिक एसिड के बारे में पढ़ने लायक क्या है, वो तो मतलब कुछ मतलब का नहीं है, सल्फ्यूरिक एसिड एसिड है सो है। एक्चुअली कल हम लोगों को ये पढ़ना है, क्योंकि देखो सल्फ्यूरिक एसिड भी एक तरीके से Compound Of Sulphur में ही आएगा ना, तो कल बेसिकली हमको ये पढ़ना है कि सल्फ्यूरिक एसिड को बनाया कैसे जाता है वाया कॉन्टैक्ट प्रोसेस, ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड को वाया कॉन्टैक्ट प्रोसेस बनाया कैसे जाता है। और जब हम लोगों का ये पर्टिकुलर टॉपिक पढ़कर हो जाएगा तब तुम ये कह सकते हो कि हाँ करके मेरा काम हो चुका है, ठीक है। अब मैं तुम्हें एक फटाफट एक प्यारा सा चक्र बनाकर देती हूँ, उस चक्र के वाया चीज़ें मैं तो वैसे ही पेपर में अपने एक कॉपी में बना के रखती थी, एक डायरी मेरी मेंटेन थी जब तक मैं ट्वेल्थ में थी, उनमें मैं सारे इस तरीके से की पॉइंट्स लिख कर रखती थी। जैसे कि देखो SO2, इसकी रिएक्शन करवानी है हमको एफ ई थ्री प्लस के साथ, ठीक है, एक मिनट, इसकी रिएक्शन करवानी है एफ ई थ्री प्लस के साथ, यानी कि रिड्यूसिंग नेचर शो होगा। बोलो क्या बनेगा, एफ ई टू प्लस और साथ में S O four two negative, ठीक है। अच्छा, इस SO2 की रिएक्शन करानी है मैम हमको किसके साथ, M N O four negative के साथ। बोलो क्या बनेगा, बनेगा M N two positive plus S O four two negative, ठीक है। इस SO2 की रिएक्शन मैडम हमको करानी है किसके साथ, आपके सी एल टू के साथ। बोलो क्या बनेगा, S O two C L two, ये बन जाएगा। इस SO2 की रिएक्शन, एक मिनट, हम लोग करवाएंगे किसके साथ? ऑक्सीजन के साथ, ठीक है। SO2 की रिएक्शन किसके साथ करवाएंगे? ऑक्सीजन के साथ करवाएंगे। तो अगर ऑक्सीजन के साथ करवा रहे हो तो क्या बनेगा? SO3 बनेगा। अच्छा, उसके अलावा आप इसी SO2 की रिएक्शन एक और प्राणी के साथ करवा सकते हो। कौन है भैया वो प्राणी? K two C R two O seven, है ना। आप किसके साथ करवा सकते हो उसकी reaction? K two C R two O seven. K two C R two O seven लिखकर आपको मिले या फिर आपको ये लिखकर मिले, K two C R two O seven का मतलब होता है बेसिकली क्रोमियम की पावर प्लस सिक्स, है ना। आपको K two C R two O seven लिखकर भी मिल सकता है या फिर सी आर की पावर प्लस सिक्स भी लिख के मिल सकता है। और K two C R two O seven के बारे में मैं बता दूं, इस K two C R two seven को हम लोग सिर्फ एसिडिक मीडियम में ही यूज़ करते हैं। जैसे के एम एन ओ फोर को एसिडिक, बेसिक, न्यूट्रल हर मीडियम में यूज़ कर सकते हैं ना। K two C R two O seven को सिर्फ ज़्यादा अच्छे से एसिडिक मीडियम में ही आप यूज़ कर सकते हो। तो क्या होगा रिएक्शन के बाद? देखो जो SO2 है वो तो किस में कन्वर्ट हो जाएगा? SO4 to negative में, और सी आर प्लस सिक्स का कर देगा वो रिडक्शन। तो अगर सी आर प्लस सिक्स को आप रिड्यूस कर दोगे तो C R plus six reduce होके क्या बना लेता है? सी आर थ्री पॉजिटिव। और सी आर थ्री पॉजिटिव को आप ये भी लिख सकते हो C R two S O four whole thrice three. तो ये एक मेरे से छूट गया था, ये एक आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब जैसे एम एन टू पॉजिटिव है, एम एन टू पॉजिटिव का मतलब होता है M N S O four. कई बुक में M N S O four लिखा मिलेगा, कई बुक में direct M N two positive लिखा मिलेगा आपको, राइट, इस तरीके से। अच्छा चलो और एक और करते हैं, एक और रिएक्शन है वो भी मुझे तुम्हें बतानी है, वो भी मैं बता देती हूँ। जैसे एक और चीज़ है SO2, SO2 की रिएक्शन अगर आप एन ए ओ एच के साथ करवाएंगे तो क्या बनेगा? Sodium sulphite, that is N A two S O three. क्या बनेगा? N A two S O three. और एक और सबसे ज़रूरी चीज़, अगर N A two S O three बनने के बाद तुम रुक ही नहीं रहे हो, तुम और SO2 और SO2 और SO2 और SO2 देते जा रहे हो, देते जा रहे हो, देते जा रहे हो, एक्सेस में SO2 आप पास कर रहे हो, तो ऐसे में N A two S O three convert हो जाता है N A H S O three के अंदर, ठीक है। किसमें कन्वर्ट हो जाता है? एन ए एच आपके एस ओ थ्री के अंदर में। ये भी आपको याद होना चाहिए। आप SO2 की रिएक्शन एक दूसरी गैस के साथ करवाओ, SO2 की रिएक्शन वो सड़े हुए अंडे की बदबू आती है जिस गैस से, यानी कि एच टू एस गैस, इसके साथ करवाओ तो क्या हो जाएगा? वो सल्फर प्लस एच टू ओ में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आप SO2 को पानी के साथ रिएक्ट करवाते हो एच टू ओ के साथ, तो वो H two S O three sulphurous acid बना लेगा। तो ये जो चक्र है ये आपको याद होना चाहिए। इस चक्र में एक बात और याद होनी चाहिए कि सी एल टू का कैटलिस्ट होता है चारकोल और ये ओ टू वाली रिएक्शन का कैटलिस्ट होता है वी टू ओ फाइव, जो कि हम लोग कल और डिटेल में पढ़ेंगे, कॉन्टैक्ट प्रोसेस जब हम लोगों को पढ़नी है तब उसमें।
ठीक है, तो ये कुछ कहानी हो गई जैसे मैंने बताया। अच्छा, एक पॉइंट जो मैं लिखवाई बोली हूँ बट लिखवाई नहीं हूँ, इसका जो इफेक्ट होता है वो बेसिकली टेम्पररी ब्लीचिंग इफेक्ट है। परमानेंटली ये किसी भी चीज़ को ब्लीच नहीं कर देता है, टेम्पररी ब्लीचिंग है, टेम्पररी ब्लीचिंग है। ठीक है, कैसी है? टेम्पररी ब्लीचिंग है इसकी, बराबर टेम्पररी ब्लीचिंग है। अच्छा, और उसके अलावा एक पॉइंट और है कि SO2 में जो बॉन्ड ऑर्डर होता है वो बॉन्ड ऑर्डर बेसिकली कितना होता है? बॉन्ड ऑर्डर होता है 1.5। अगर तुम्हें इलेवेंथ क्लास की केमिकल बॉन्डिंग याद है तो इलेवेंथ क्लास की केमिकल बॉन्डिंग में हमने एक फार्मूला पढ़ा था बॉन्ड ऑर्डर का। बेसिकली हमने दो फार्मूले पढ़े थे, एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के लिए पढ़ा था और एक नॉर्मल कंपाउंड, अ, मॉलिक्यूल्स के लिए पढ़ा था। वो हम लोगों का क्या था, वो क्या था, डिवाइड में हम लोग क्या लेते थे, नंबर ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स, कि कितने नंबर ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स आप लोगों के पास हैं, ये ले लेते थे हम लोग, राइट। अच्छा, उसके अलावा हम लोग क्या ले लेते थे ऊपर न्यूमरेटर में, टोटल नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने हैं, ठीक है, total number of bonds in resonating structure, कि अगर आपके पास एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है तो उसमें बॉन्ड्स कितने हैं। तो आप देखो, अगर मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर तो मैं ऑलरेडी आपको ऊपर ही पढ़ा चुकी हूँ, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, अरे यहीं कहीं तो पढ़ाया था ना। हाँ, आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में बॉन्ड्स देखिए, तो देखिए रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में मैडम सिर्फ तीन ही बॉन्ड है, दो आपके सिग्मा बॉन्ड और एक पाई बॉन्ड। तो न्यूमरेटर में हम लोग क्या लिखेंगे, न्यूमरेटर में हम लिखेंगे थ्री। अच्छा, और आपके पास रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कितने हैं, दो, तो इस वजह से बॉन्ड ऑर्डर बराबर कितना आया, 1.5। कई बार इस तरीके का छटाक भरी का सवाल आपसे पूछा जाए कि बताइए SO2 का बॉन्ड ऑर्डर क्या है, तो कई स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएंगे, अरे यार इसका बॉन्ड ऑर्डर हम कैसे निकालें। तो ये जो आप इलेवेंथ क्लास की केमिकल बॉन्डिंग पढ़े थे, वहाँ बताया जाता है कि किसी भी अगर आपको कंपाउंड का बॉन्ड ऑर्डर निकालना है तो बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए आप क्या करते हैं, आप वहाँ पर उसको देखते हैं कि उसके पास कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं और उसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में उसके पास टोटल कितने बॉन्ड्स हैं। तो total bond divide by number of resonating structures, आपके पास क्या आ जाता है, बॉन्ड ऑर्डर निकल कर आ जाता है। ठीक है, क्लियर है वाली चीज़। चलो एक है आखिरी चीज़, इसके बाद इस पर्टिकुलर क्लास को आज हम लोग यहाँ रोकते हैं। अब देखो वो चीज़ क्या है। अगर मान के चलो आपके पास है लाइम वाटर, टेंथ क्लास में पढ़ा है सभी ने, CO2 का टेस्ट याद करो, हाँ पढ़ा है। लाइम वाटर एक क्लियर सोल्यूशन होता है, अगर आप उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड गैस पास करते हैं तो लाइम वाटर मिल्की मिल्की सा हो जाता है, ये सब लोग जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है इसके बारे में, राइट। अगर मान के चलिए कि वही लाइम वाटर मैं आपको लाकर दे दूं, लाइम वाटर यानी कि C A O H whole twice two, नीचे लिख भी देती हूँ मैं यहाँ पर लाइम वाटर।
अब इस लाइम वाटर से CO2 के बदले अगर मैं SO2 gas pass करवाऊं तो क्या मैडम अभी भी यहाँ पे वो मिल्की मिल्की सा सोल्यूशन बनता है? एग्जैक्टली, यहाँ पे भी मिल्की मिल्की सा सोल्यूशन बनता है। एग्जैक्टली. देखो अगर आप C A O H whole twice two इसमें से अगर आप C O two gas pass करवाते हैं तो मिल्की सोल्यूशन बनता है। ये सभी ने टेंथ क्लास में पढ़ा है। क्यों बनता है? सी ए सी ओ थ्री की वजह से, क्योंकि वहाँ पे सी ए सी ओ थ्री क्या हो जाता है, फॉर्म होता है, इसकी वजह से मिल्की बनता है। तो सिमिलरली अगर आप उसी लाइम वाटर से SO2 gas pass करवाएंगे तो वहाँ बन जाता है सी ए एस ओ थ्री और ये भी मिल्की मिल्की सा सोल्यूशन आपको देखने को मिलता है। वाइट टर्बिडिटी आपको वहाँ देखने को मिलती है। मिल्की बोलते हैं या फिर वाइट टर्बिडिटी, ये दोनों वर्ड्स आप यूज़ कर सकते हो। फिर टेंथ क्लास में आपने ये भी पढ़ा था कि अगर हम बेशर्मों के जैसे इस सी ए सी ओ थ्री के बनने के बावजूद, सोल्यूशन के मिल्की होने के बावजूद अगर हम excess of C O two pass करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं तो मिल्कीनेस खत्म हो जाती है। ठीक है, फिर से सोल्यूशन आपका अगेन क्या बन जाता है, क्लियर। मतलब पहले भी सोल्यूशन क्लियर था, आपने थोड़ी सी सी ओ टू दी तो मिल्की बना, और भर भर के सी ओ टू दिए जा रहे हो, दिए जा रहे हो, फिर से क्लियर बन जाता है। क्यों बन जाता है? क्योंकि वहाँ बनता है कैल्शियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, थोड़ा कंजूसी के जैसे मैं लिख रही हूँ, समझ जाना। वहाँ बनता है कैल्शियम बाइकार्बोनेट। सिमिलरली अगर आपके पास कैल्शियम सल्फेट, अ, सल्फाइट सॉरी बन चुका है, आप फिर भी बेशर्मों के जैसे एक्सेस ऑफ SO2 दिए जा रहे हो, दिए जा रहे हो, दिए जा रहे हो, तो वो वहाँ पे भी क्या बना लेता है, कैल्शियम बाइसल्फाइट, इस तरीके से। और अगेन ये वापस से कैसा सोल्यूशन हो जाता है, क्लियर। ठीक है, तो ये एकदम देखो लाइम वाटर टेस्ट था, ये SO2 test हो गया, lime water test for SO2 gas. तो आप ये लाइम वाटर टेस्ट जो रहता है ये SO2 के लिए भी यूज़ कर सकते हो एंड आप CO2 के लिए भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपका ये डाउट आएगा कि नहीं नहीं मैडम फिर हमें कैसे पता चलेगा कि वो गैस CO2 है कि SO2, क्योंकि वो तो दोनों के लिए टेस्ट दे रही है। तो भाई CO2 gas से बदबू नहीं आती और ये जो तुम्हारी SO2 gas है इसमें से बदबू आती है। तो पहले बदबू के बेसिस पे ही आप आइडेंटिफाई कर लोगे अच्छा अच्छा ये तू तो CO2 है और तू वाली SO2 है। तो ऐसा नहीं है ना कि दोनों बदबूलेस हैं, एक में बदबू है और दूसरे में बदबू नहीं है। तो ये डाउट मत रखना कि CO2 और SO2 को फिर अगर कंपेयर करना हो तो कैसे करेंगे, स्मेल के बेसिस पे किया जा सकता है। वैसे ही लाइम वाटर के अलावा एक और वाटर होता है जिसका आपने नाम बहुत कभी कभार I think सुना होगा, जिसको हम लोग कहते हैं बैरटा वाटर टेस्ट। अब ये बैरटा वाटर किसको कहा जाता है बताओ?
ठीक है, ये बैटा वाटर किसे कहा जाता है? जैसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आप लेते हो, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के बदले अगर आप बेरियम हाइड्रोक्साइड लेते हैं, ठीक है, अगर आप बेरियम हाइड्रोक्साइड लेते हैं और उसमें से अगर आप SO2 gas पास करते हैं तो अगेन आपको वही मिल्कीनेस, वाइट टर्बिडिटी देखने को मिलेगी। ठीक है, क्यों देखने को मिलेगी white turbidity? Due to the formation of what, B A S O three. और अगर आप उसमें से भी एक्सेस क्वांटिटी में पास करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं SO2 gas को, तो वो खुद को कन्वर्ट कर लेता है किसमें? बेरियम सल्फाइड में। किसमें कन्वर्ट कर लेता है? बेरियम सल्फाइड में। ठीक है, ये है। तो यहाँ पर हम लोग आज हमारी SO2 class जो थी उसको रेस्ट करते हैं। SO2 वाले टॉपिक को आज यहाँ पे हम लोग छोड़ते हैं। कल हम लोग कॉन्टैक्ट प्रोसेस के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरीके से आप H two S O four को मैन्युफैक्चर कर सकते हो। ठीक है, और वैसे तो H two S O four की हमें रिएक्शंस भी पढ़नी है, बट पहले हम लोग कल सिर्फ H two S O four का प्रिपरेशन पढ़ेंगे एंड डन। देखो चीज़ें आसान है, अगर सिस्टमेटिकली समझते हुए करते हो तो कभी भी ब्लॉक केमिस्ट्री कठिन नहीं होती। मेंस का एग्जाम देने वाले मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं, इनऑर्गेनिक को गड्ढे में डाल देते हैं। इनऑर्गेनिक के नाम पे वो लोग क्या पढ़ते हैं, केमिकल बॉन्ड नहीं, एटॉमिक्स नहीं, फिर पीरियोडिक प्रॉपर्टीज, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड और, uh, क्या पढ़ लेते हैं, एक और टॉपिक आता है ना आप लोगों का, हाँ बस इतना ही वो लोग पढ़ लेते हैं। लेकिन S block, P block, D block, hydrogen, इनको वो छोड़ देते हैं, मेटलर्जी छोड़ देते हैं। देखो मेटलर्जी की अगर मैं बात करूँ वो छोड़ने लायक भी है, अननेसेसरी का डेटा भरा पड़ा है, अननेसेसरी का डेटा, जबरदस्ती का डेटा, पढ़ो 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 पढ़ो, मतलब एग्जाम स्किल्स की हो रही है कि रट्टाफिकेशन की हो रही है कि कितना मेमोरी में फीड कर सकते हैं। भाई जब इंजीनियरिंग कोई लेगा मेटलर्जिकल, मेटलर्जिकल इंजीनियर, तब पूछ लेना उसको। Basics is different thing, but metallurgy एक अलग से इतना डिटेल में पढ़ाना is not good. वो आपको ऑलरेडी जब आप फर्स्ट ईयर में जाओगे इंजीनियरिंग के मेटलर्जी के, आपको ऑलरेडी वो वापस से पढ़ना पड़ेगा। इसीलिए महाराष्ट्र बोर्ड ने इस साल से मेटलर्जी को अपने सिलेबस से ही हटा दिया। 2013 में उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था मेटलर्जी को जब मैंने बोर्ड एग्जाम्स दी थी, और अभी सोचो 2021 में उन्होंने मेटलर्जी को हटा दिया। मतलब आज सात आठ सालों में उन्होंने मेटलर्जी को निकाल फेंका कि अरे अननेसेसरी है, हटाओ इसका को इसको। तो वो यूजुअली अपन छोड़ देते हैं। तो उसमें देखो पी ब्लॉक छोड़ने लायक नहीं है, इसमें क्या छोड़ने लायक है, बस आपको चीज़ें रिकॉल करनी है। जैसे अपन एक बार रिकॉल कर लेते हैं फटाफट, कौन कौन सी रिएक्शंस है चक्र में देखो फटाफट, छः या सात ठोक रिएक्शंस ही हैं हम लोगों की। जैसे SO2 की रिएक्शन Fe3+ के साथ क्या बनाता है, Fe2+, MnO4 negative के साथ Mn2+, K2Cr2O7 यानी कि Cr6 positive के साथ Cr3 positive, oxygen के साथ SO3, ठीक है, क्लोरीन के साथ SO2Cl2, H2S के साथ S, H2O के साथ सल्फ्यूरस एसिड, NaOH के साथ Na2SO3, खत्म।
छह रिएक्शन याद रखना इतना कठिन है क्या? नहीं है, ठीक है। चलो तो फिलहाल अभी आज की क्लास हम लोग यहाँ ओवर करते हैं, कल इसके आगे कॉन्टैक्ट प्रोसेस के साथ अपनी पढ़ाई शुरू करेंगे, ठीक है।